नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अतुल श्रीवास्तव और स्वागत है आपका Nexus GS में। आज टॉपिक है संविधान और संविधान में हम लोग आज डिस्कस करेंगे राज्य के नीति निदेशक तत्वों से रिलेटेड चीज़ों के बारे में। तो ये टॉपिक स्टार्ट करें, पहले एक स्टेटमेंट के बारे में हम लोग बात करें। के टी शाह साहब का एक स्टेटमेंट है कि राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा किया जाता है। स्टेटमेंट बहुत पॉपुलर है, पूछा जाता है बहुत ज़्यादा आपके एग्जामिनेशन में और इवन डायरेक्टली आपका स्टेटमेंट ही पूछ लिया जाता है एग्जामिनेशन में। अब बात करेंगे राज्य के नीति निदेशक तत्वों के बारे में। इसी टॉपिक पर, इसी जो वीडियो है, इसी में आपका उन सारी चीज़ों पर डिस्कस कर लेंगे और उन्हीं सारी चीज़ों पर हम लोग बात कर लेंगे जहां से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं। तो कोई क्वेश्चन बनेगा इस टॉपिक से तो होपफुली इसी वीडियो में ऑलमोस्ट आपका 10 मिनट के वीडियो में आपका वो क्वेश्चन कवर हो जाएगा। और इस टॉपिक से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। Polity के बहुत छोटा Polity का सिलेबस ही है और इजी वे में आप कैप्चर कर सकते हो इस पूरे के पूरे सिलेबस को और बहुत आसानी से इसको तैयार कर सकते हो। चलिए शुरुआत करते हैं। भाग चार में आता है राज्य के नीति निदेशक तत्व और आर्टिकल 36 से 51 के बीच में आपका इनसे सारे संबंधित जो आर्टिकल्स हैं वो हैं। अब एग्जैक्टली है क्या ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व? तो नीति निदेशक तत्व जो है वो राज्य को नैतिक निर्देश है ताकि राज्य मूलभूत आदर्शों को प्राप्त कर सके। तो ये तत्व जो है देश के सामाजिक, आर्थिक, लोकतंत्र की व्याख्या के साथ ही कल्याणकारी राज्य का आदर्श भी घोषित करते हैं और ये न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है। ये स्टेटमेंट आपको पता होना चाहिए, क्या राज्य के नीति निदेशक तत्व न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय हैं? तो आपको पता होना चाहिए कि ये न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं होते हैं। अब हम लोग बात करेंगे आर्टिकल के बारे में। पहले हम लोग डिस्कस कर लेंगे आर्टिकल 36 से 51 के बीच में क्या-क्या चीज़ें हैं जो ज़रूरी हैं, जो पूछी जा सकती हैं। जैसे आर्टिकल 36 ये आपका नीति निदेशक तत्वों के संदर्भ में राज्य की परिभाषा है, ये आपके बहुत ज़्यादा एग्जामिनेशन में आता नहीं, ठीक है। 37 नीति निदेशक तत्वों को न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय ना होते हुए भी देश के शासन में मूलभूत माना गया है तथा विधि बनाने में इन सिद्धांतों को लागू करना राज्य का कर्तव्य माना गया है। बहुत ज्यादा नहीं पूछा जाता है। अब चलिए हम लोग सिर्फ उन्हीं के बारे में डिस्कस करते हैं जो पूछे जाते हैं या पूछे जा सकते हैं। सबसे पहले तो हम लोग आर्टिकल 39 पे पहुंचते हैं। पुरुष और स्त्री सभी नागरिकों को आजीविका के पर्याप्त साधन प्राप्त करने का अधिकार होगा आर्टिकल 39 में। समुदाय के भौतिक संसाधनों का उचित वितरण और स्वामित्व का अधिकार होगा। धन और उत्पादन के साधनों का विकेंद्रीकरण का अधिकार होगा। स्त्रियों व पुरुषों को समान कार्य के लिए समान वेतन के बारे में इसमें स्टेटमेंट है। तो पूछा जाता है कि कौन से आर्टिकल के तहत समान कार्य के लिए समान वेतन के बारे में व्यवस्था है, तो आर्टिकल 39।
तो सामान्य अवसर के आधार पर न्याय देना व निःशुल्क कानूनी सहायता उपलब्ध कराना, यह आपका बयालीसवें नंबर के संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा शामिल किया गया था। और यह है आपका आर्टिकल 39 ए में पूछा जाता है आपके एग्जामिनेशन में कि जो आपका जो समान अवसर के आधार पर न्याय देना व निःशुल्क कानूनी सहायता उपलब्ध कराना कौन से आर्टिकल में आता है, तो ये आपका आता है आर्टिकल 39 ए। एक आर्टिकल 40 है जो बहुत पूछा जाता है, ये आपका ग्राम पंचायतों की गठन से रिलेटेड है। तो ग्राम पंचायतों का संगठन करना तथा उन्हें स्वायत्त शासन की इकाइयों के रूप में कार्य करना, कार्य करने हेतु शक्तियों व प्राधिकार देना, ये आपका आर्टिकल 40 के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट पॉइंट है, अब डिस्कस करते हैं अगले पे और क्या पूछा जाता है। आर्टिकल 44 बहुत पूछा जाता है, ये आपका समान नागरिक संहिता से रिलेटेड है। नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता लागू करने का प्रयास करना, और ये सिर्फ और सिर्फ आपका गोवा में ही लागू है जो समान नागरिक संहिता है। 47, 47 क्या है? लोगों के पोषाहार स्तर व जीवन स्तर को ऊंचा करने तथा लोक स्वास्थ्य के सुधार को प्राथमिक कर्तव्य मानना तथा जो मादक पेय हैं व हानिकारक नशीले पदार्थ हैं उनके सेवन का प्रतिषेध करने का प्रयास करना, यह आपका आर्टिकल 47 में आता है। एक आता है आर्टिकल 48 ए, ये आपका पर्यावरण से रिलेटेड है। तो पर्यावरण के संरक्षण व संवर्धन तथा वन व वन्य जीवों की रक्षा का प्रयास करना, ये भी आपका बयालीसवें नंबर के संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा शामिल किया गया था। अब आपको ये लगेगा ये बार-बार बयालीसवें नंबर का संवैधानिक संशोधन चला आ रहा है, इसमें क्या चीजें हैं? इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है। अगर आपसे पूछा जाए डायरेक्टली क्वेश्चन कि मिनी कॉन्स्टिट्यूशन किसे कहते हैं, तो संविधान के बयालीसवें नंबर के संवैधानिक संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। बहुत सारी चीजें इसमें आती हैं और बहुत इंपॉर्टेंट चीजें आती हैं, एग्जामिनेशन में पूछी जाती हैं। चलिए और क्या डिस्कस कर सकते हैं इस चैप्टर के बारे में, और क्या पूछा जा सकता है इस चैप्टर के बारे में, उनके बारे में हम लोग बात करते हैं। जैसे कि आपको पता है कि ये चैप्टर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आर्टिकल 47 के बारे में हम लोग डिस्कस कर ही लिया है। संविधान में आपका जो मद्य निषेध है वो आपका आर्टिकल 47 में आता है। इसके अलावा क्या पूछा जा सकता है उसके बारे में हम लोग जब बात करें तो आर्टिकल 41 के बारे में हम लोग मिस कर गए। आर्टिकल 41 जो है वो काम, शिक्षा, लोक सहायता पाने का अधिकार होता है। इसके अलावा आर्टिकल 40 के बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर ही लिया है, ग्राम पंचायतों के गठन के बारे में है। तो अब हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट जो आपका नीति निर्देशक सिद्धांत के बारे में एग्जैक्टली। तो नीति निर्देशक सिद्धांत जो होते हैं वाद योग्य नहीं होते हैं, और इसी का मतलब होता है कि ये न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं कराए जा सकते हैं।
और ये आपका आता है आर्टिकल 37 में। वैसे तो आर्टिकल 37 डायरेक्टली नहीं पूछा जाता है, लेकिन फिर भी आपको इतना पता होना चाहिए कि जो नीति निर्देशक सिद्धांत होते हैं वो कैसे होते हैं। तो ये आपका वाद योग्य नहीं होते हैं और ये न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं कराए जा सकते हैं, और ये आपका आता है आर्टिकल 37 के अंतर्गत। तो पहले तो पूछा जाता था कि नीति निर्देशक सिद्धांत एग्जैक्टली है क्या। हो सकता है कि अभी अपडेट होके पूछ लिया जाए कि आर्टिकल 37 में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, क्योंकि ये आपका नया सिनेरियो बोल सकते हैं इसको, ठीक है। तो हाँ, एक जो मेजर चीज़ है वो आपके दिमाग में आएगी कि जो नीति निर्देशक सिद्धांत है उसकी प्रेरणा हमें कहाँ से मिली। तो भारतीय संविधान में सम्मिलित आपका जो नीति निर्देशक तत्व हैं उनकी प्रेरणा हमें 1937 के आयरलैंड के संविधान से प्राप्त हुई, और आयरलैंड के संविधान से अनुकरणीय इस भाग पर आपका समाजवाद, उदार लोकतांत्रिक विचारधाराओं, धाराओं, गांधीवाद, मानवाधिकारों की जो सार्वत्रिक घोषणाएं हैं आदि का बहुत ज़्यादा व्यापक प्रभाव पड़ा। कुल मिला के आपको ये पता होना चाहिए कि भारतीय संविधान में जो आपका सम्मिलित है नीति निर्देशक तत्व, उसकी प्रेरणा हमें कहाँ से मिली। तो 1937 के आयरलैंड के संविधान से आ, प्राप्त हुई है। तो आपको ये बात बहुत अच्छी से पता होनी चाहिए कि कहाँ से प्राप्त हुई है, तो आयरलैंड के संविधान से हम लोगों ने इसको लिया है। तो ऑलमोस्ट आपका 8 से 10 क्वेश्चन थे जो हम लोगों ने किए, और इवन हो सकता है ज़्यादा भी हो सकते हैं क्योंकि कुछ आर्टिकल्स के बारे में भी हम लोगों ने डिस्कस किया, तो उनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं डायरेक्टली इनडायरेक्टली दोनों तरीके से। तो चलिए, राज्य के नीति निदेशक तत्वों से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस थे वो इसमें देख लिए गए। और अगर कोई नया क्वेश्चन बनता है, क्योंकि Polity या फिर किसी भी सब्जेक्ट का काम होता है नया अपडेशन होना, नया अपडेशन नहीं हुआ तो ऑब्वियस सी बात है नई किताबें नहीं आएंगी। तो नई अपडेशन जो है लगातार होते रहते हैं। तो जैसे इसका अपडेशन होगा इसका सेकंड पार्ट आ जाएगा, उसके बाद थर्ड पार्ट आ जाएगा। लेकिन अभी के लिए जो बेस है वो आपको इतना पता होना चाहिए कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों से रिलेटेड इतने क्वेश्चन बनते हैं आपके एग्जामिनेशन में बन सकते हैं, ठीक है। तो इतना आपको तैयार करना मस्ट है, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और जैसे ही अपडेट होती हैं चीज़ें और भी आपको इसमें कराई जाएंगी। फिलहाल के लिए इतना ही। Thank you so much.